Hello students, good evening to all of you. आज हम पहुँच ही गए आखिर में। देखिए, इससे पहले मैं पढ़ाया था, चैप्टर 16 चल रहा है Garbage in and Garbage out में, जिसमें कंपोस्टिंग पढ़ चुके हैं। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं वर्मी कंपोस्टिंग। ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए वर्मी कंपोस्टिंग होता क्या है। आ, ये एक वर्मी कंपोस्टिंग जो है हमारे मैन्योर बनाने का प्रोसेस ही है। जैसे कंपोस्टिंग प्रोसेस था मैन्योर बनाने का, वैसे वर्मी कंपोस्टिंग भी मैन्योर बनाने का प्रोसेस है। बट यहाँ पे जो मैन्योर बनाएँगे वो with help of red worms बनाएँगे, जिसको हम केचुआ कहते हैं। ये दिख रहा है रेड वॉर्म्स, हाँ, इसकी हेल्प से हम वर्मी कंपोस्टिंग प्रिपेयर करेंगे। तो वर्मी कंपोस्टिंग प्रिपेयर करने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है मैं बताता हूँ। जैसे एक्टिविटी 2 में लिखा हुआ है, आप लोग इसको पढ़िएगा। पहले क्या करो, 30 सेंटीमीटर डीप एक पीट गड्ढा, ठीक है, खोदो, ठीक है, dig a pit about 30 centimetre deep. और उसमें क्या क्या डालना है उसमें मैं बता रहा हूं। उसमें आप क्या करो, स्प्रेड कर दो, स्प्रेड अ नेट और chicken mesh at the bottom of the pit और the box. You can also spread 1 और 2 centimetre thick layer of sand as an alternative. Now spread vegetable wastage including peels of fruits over this layer of sand. जैसे आपने क्या किया, एक लेयर ऑफ सैंड रेडी किया, थिक लेयर ऑफ सैंड, उसमें आपने क्या क्या डाला, फ्रूट्स के पील्स मतलब बीजों को, ठीक है, और वेजिटेबल वेस्टेज को डाला। उसके बाद यूज ग्रीन लीव्स, ठीक है, pieces of dried stalks of plants, husk और पीसेस ऑफ न्यूज़पेपर और cardboard to spread over the layer of sand, ये सब भी यूज कर सकते हो। हाउएवर सैनी और plastic coated paper should not be use for this purpose, ध्यान रहे, ठीक है। Dried animal dung could also be used as a spread over sand और अ वायर मेश, तो एनिमल डंग का भी यूज कर सकते हैं। Sprinkle some water to make this layer wet, ठीक है, तो मतलब इस लेयर को वेट करने के लिए थोड़ा सा वाटर हम क्या करेंगे, स्प्रिंकल करेंगे। Take care not to use excess of water, do not press the layer of waste. याद रखना वो जो लेयर बना हुआ है उसको प्रेस नहीं करना है, ठीक है, और एक्सेस ऑफ वाटर नहीं डालना हमको। Do not press the layer of waste, keep this layer loose so that it has sufficient air and moisture. उसमें एयर भी रहेगा, मॉइस्चर भी रहेगा। नाउ योर पिट, जो आपने पिट रेडी किया है वो पिट क्या होगा, now your pit is ready to welcome the red worms. Buy some red worms, buy मतलब खरीदो, कुछ रेड वॉर्म्स को खरीद के लेके आओ। And put them in your pit, अपने गड्ढे में जो भी प्रिपेयर किया हो ना, गड्ढे में प्रिपेयर करके जो भी सैंड वैंड का लेयर आपने रखा, फिर उसके बाद पिल्स रखा फ्रूट्स का, फिर उसके बाद वेजिटेबल का वेस्टेज रखा, तो क्या करना है आपको, आपको जो प्रिपेयर कर चुके हो अभी तक, स्प्रिंकल किया वाटर थोड़ा सा अमाउंट में, तो वो जो प्रिपेयर कर चुके हो उसमें क्या करो आप, थोड़े से रेड वॉर्म्स को डाल दो, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, your red worms need food. अब आपके रेड वॉर्म्स को क्या चाहिए, फूड चाहिए। तो you can give them vegetable and fruit wastage, तो वेजिटेबल वेस्ट दो, फ्रूट वेस्टेज दो, कॉफी दो, and tea remains and weeds from the fields और garden. It might be a good idea to bury this food about 2 to 3 centimetre inside the pit. ये एक बहुत ही गुड आइडिया है बरी करने के लिए फूड को, ठीक है ना, जिससे 2 से 3 सेंटीमीटर हम गड्ढे में इसको बरी कर सकते हैं। Do not use wastage, कौन सा वेस्ट यूज नहीं करना है, देखो फूड रेड वॉर्म्स के लिए जो फूड देंगे ना, देखिए हमको कौन कौन सा वेस्ट यूज नहीं करना है। वेजिटेबल वेस्ट यूज कर सकते हो आप, और कौन सा वेस्ट यूज कर सकते हो, वेजिटेबल वेस्ट के साथ में फ्रूट वेस्ट यूज कर सकते हो। लेकिन क्या यूज नहीं करना, देखो दैट में कंटेन सॉल्ट यूज नहीं करोगे, पिकल्स यूज नहीं करोगे, oil, vinegar, meat and milk preparation as food for your red worms. तो उसके फूड के लिए ये सब यूज नहीं करना भाई, तेल, नमक वगैरह, अचार वगैरह यूज नहीं करना, विनेगर, मीट, मिल्क वगैरह यूज नहीं करना। If you put these things, अगर इनको आप यूज करोगे इन द पिट, अगर जो भी आपने पिट डिग किया गड्ढे में, अगर ये सब यूज करोगे, disease causing small organism start growing in the pit. तो स्मॉल छोटे छोटे, अ, और भी कीड़े मकोड़े जो है ना, छोटे छोटे स्मॉल ऑर्गेनिज्म, वो उनकी जो अमाउंट है वो बढ़ जाएगी, वो स्टार्ट हो जाएँगे, ठीक है, बढ़ना पहले तो नहीं रहेंगे लेकिन वो आ जाएँगे। तो हमको ये सब यूज नहीं करना है, सॉल्ट, पिकल्स, ऑयल, विनेगर, किस चीज के लिए, रेड वॉर्म्स के फूड के लिए। Once in a few days gently mix and move the top layers of your pit. Red worms do not have teeth, इसको याद रखना, ठीक है। रेड वॉर्म्स के पास क्या होता है, टीथ नहीं होता है, do not have teeth. They have a structure called gizzard. तो देखिए उनके पास एक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम कहते हैं गिजार्ड। तो टीथ नहीं है तो चबाएँगे कैसे खाने को, which helps them in grinding their food. तो जो उनका स्ट्रक्चर है गिजार्ड, वही हेल्प करता है उनके फूड को चबाने के लिए। या फिर देखिए पाउडर्ड एग सेल्स और sea shells could be mixed with the wastage, this would help red worms in grinding their wood food. A red worms can eat food equal to its own weight in a day. तो अपने खुद के वेट के हिसाब से ही वो अपना खाना खाते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। Red worms do not survive in very hot और very cold surroundings. They also need moisture around them. If you take good care of your worms in a month's time, their number will double. देखिए कैसे डबल हो जाएगा। If you take good care of your worms in a month, अगर एवरी मंथ आप उसको अच्छे से मतलब केयरफुली बना रहे हो, ठीक है, तो आप वहाँ पे क्या डबल हो जाएँगे आपके रेड वॉर्म्स, ठीक है। ऑब्जर्व, Observe the contents of the pit carefully after three to four weeks. Do you now see loose soil like material in the pit? अभी देखिए आपका वर्मी कंपोस्ट रेडी हो गया इतना करने के बाद। सॉइल your देखिए सॉइल लाइक मटेरियल आपको जो मिला फाइनली वो क्या है, your vermi compost is ready. तो फिग 16.6 आपको बताएगा। देखिए यहाँ पे बता रहा है ये फिग जो है कि आपका वर्मी कंपोस्ट जो है वो देखिए रेडी हो गया है वर्मी कंपोस्ट। तो कैसे रेडी किया हमने आपको पता चल गया। इस वीडियो को रिपीट करके देख ले, पता चल जाएगा कैसे रेडी करना है। Towards this part of the pit, towards this part of the pit, देखिए आगे क्या करना है मैं बता देता हूं, ठीक है। अभी जो वर्मी कंपोस्ट रेडी हो गया उसको आप यूज करो, कहां पे यूज करो, अपने पॉट में यूज करो, गार्डन्स में यूज करो, खेतों में, फील्ड वगैरह में यूज करो, ठीक है। Is this not like getting the best our best out of waste? Those of you who have agriculture fields, जो एग्रीकल्चर फील्ड के हैं, can try vermi composting in large pits. तो उनको जैसे एग्रीकल्चर के लिए यूज करना है, वर्मी कंपोस्टिंग बनाना है, तो बहुत बड़े-बड़े पिट्स आपको, मतलब बहुत बड़े-बड़े गड्ढे खोदने पड़ेंगे और इसको रेडी करना पड़ेगा, ठीक है। You can save a lot of money that is spent on buying expensive chemical fertilizers and manure from the market. Market में हम क्या खरीदते हैं, खेतों में, फील्ड वगैरह में, गार्डन्स में डालने के लिए केमिकल फर्टिलाइजर्स जो कि बहुत ही एक्सपेंसिव होता है। तो हम क्या कर सकते हैं, जो फर्टिलाइजर्स और मैन्योर एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव वाला खरीदते हैं ना, उसके प्लेस पे हम ऐसे वर्मी कंपोस्ट बना के अपना काम चला सकते हैं। तो ये हेल्प क्या करेगा वर्मी कंपोस्ट, जिससे हमारे देखिए एग्रीकल्चर के लिए बहुत ही यूजफुल है, ठीक है। किसानों के लिए खेती किसानी में बहुत ही यूजफुल है। खेतों में हम लोग क्या करते हैं, फर्टिलाइजर डालते हैं ना, उसके प्लेस पे वर्मी कंपोस्टिंग अगर रख-, डालेंगे तो और भी ज्यादा बेनिफिशियल है क्रॉप्स की ग्रोइंग के लिए, ठीक है। जल्दी जल्दी क्रॉप्स ग्रो होगा, तो ये सब के लिए खेतों में वगैरह में डाला जाता है, ठीक है बेटा, समझ में आया ना। इसके बाद देखिए थिंक एंड थ्रो में क्या लिखा है कि Garbage को कहाँ फेंकना चाहिए, सोचकर फेंकना चाहिए, ठीक है। तो देखो कैसे फेंकते हैं, फेंकना तो सबको आता है लेकिन कहाँ कहाँ पे फेंकना चाहिए सिखा रहा हूँ, ठीक है। देखिए अगर घर में फेंकना होगा तो घर में आप लोग के बकेट वगैरह होंगे ना वेस्टेज वाले, तो वहां पे होगा, मतलब एक वेट, अ, वेस्टेज के लिए होगा, एक ड्राई वेस्टेज के लिए होगा, तो वहां पे आप Garbage डंप कर सकते हैं, ठीक है। और जब बाहर म्यूनसिपालिटीज वाले आते हैं लेने तो उनको भी दिया जा सकता है, उनको भी, ठीक है, दिया जाता है ना। और उसके बाद देखिए बाहर में ऐसे कुछ बने हुए होंगे, जैसे फिग 16.7 में नजर आ रहा है नेबरहुड Garbage डंप, तो वैसे आपके आसपास पड़ोस में भी ऐसा बना होगा तो वहां पे भी हम लोग डंप करते हैं, ठीक है।
उसके बाद देखिए बेटा पढ़ेंगे रिसाइकलिंग ऑफ पेपर, बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये भी रिसाइकलिंग ऑफ पेपर। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा वीडियो में यही रहेगा, रिसाइकलिंग ऑफ पेपर। और उसके बाद रिसाइकलिंग होने के बाद प्लास्टिक जो है इसको पढ़ेंगे, क्या प्लास्टिक हमारे लिए बोन है या फिर कर्स है, मतलब आशीर्वाद है या अभिशाप है, ये पढ़ना है बेटा, ठीक है। तो हमारे लिए ये अच्छा है प्लास्टिक की खराब है, इस चीज को जानेंगे। तो ये नेक्स्ट वीडियो में ये सब होगा, ठीक है बेटा। उसके बाद मैं एक्सरसाइज के पीडीएफ भेज दूंगा, आप लोग नोट्स बनाना। तो नेक्स्ट लेक्चर में, मतलब नेक्स्ट वीडियो जब सेंड करूंगा तो ये दोनों टॉपिक हो जाएगा, एक तो प्लास्टिक और उससे पहले वाला क्या था, उससे पहले वाला टॉपिक जो है वो है water, sorry recycling of paper, ठीक है बेटा।